अगर गुरुदेव के ऊपर जो उंगली उठाएगा ना, हमारे बालाजी सरकार पर जो उंगली उठाएगा, उसको घेरे में आना पड़ेगा, उसको गड़ागंज ग्राम में आना पड़ेगा। हमारे रियल हीरो बागेश्वर धाम सरकार ही हैं। भारत में भारतीय एकता को लाने वाले बागेश्वर धाम सरकार है। और ये क्या शाहरुख बारूख, क्या ये हीरो बीरो, हमको कुछ भी नहीं जानते।
लगा के आग शोहरत में हमने ये शौक पाले हैं, लगा के आग शोहरत में हमने ये शौक पाले हैं, कोई पूछे तो कह दो हम बागेश्वर वाले हैं। और श्याम मानव जी।
फिर से एक बार और टेक ले लेना। साथियों, मैं लगातार इस बारे में बात कर रहा था कि इस देश के जितने भी विधर्मी हैं, इस वक्त उनके टारगेट पे केवल हिंदू साधु और संत हैं। कारण इसका बड़ा यह है, उन्हें पता है कि अगर कहीं ना कहीं साधु संतों को बदनाम किया गया तो सनातन खुद ब खुद बदनाम हो जाएगा। मेरा नाम आकाश सिंह है, आप Lankadahan डॉट कॉम देख रहे हैं। इस वक्त मैं बागेश्वर धाम में ही मौजूद हूं। आपने देखा पिछले कुछ दिनों से कहीं भी आप सोशल Media खोलिए, टेलीविजन स्क्रीन खोलिए, एक ही नाम, एक ही चेहरा आपको दिखाई दे रहा है, वो है बागेश्वर धाम सरकार का। इसका कारण यह है कि देश के सवा सौ करोड़ हिंदू अगर इस वक्त किसी काम में इंटरेस्टेड हैं तो उनका सबसे बड़ा काम यही है कि कम से कम दिन भर में दस पोस्ट बागेश्वर धाम सरकार के समर्थन में करना है। आलम यह रहा कि तकरीबन बत्तीस करोड़ से ज़्यादा पोस्ट अब तक बागेश्वर धाम सरकार के लिए सोशल Media पे किए जा चुके हैं। सोशल Media पे ट्रेंड कर रहे हैं, चाहे एफबी हो, चाहे यूट्यूब हो, चाहे ट्विटर हो, या जितने भी सोशल Media प्लेटफॉर्म्स हैं, जहां कहीं भी नजर दौड़ाइए केवल आपको बागेश्वर धाम सरकार ही नजर आ रहे हैं। और उनके साथ साथ जो सबसे बड़ी बात निकल के आई है वो ये है कि सवा सौ करोड़ हिंदू कंधे से कंधा मिलाकर केवल बागेश्वर धाम सरकार के लिए एक स्वर में आवाज उठा रहे हैं कि बागेश्वर धाम का जो अपमान है वो हिंदुस्तान कभी सहने वाला नहीं है। और बिल्कुल इस कुठाराघात को, इस कुठाराघात को, इस विरोध को एक नया सिर मिल रहा है। तो मैं बागेश्वर धाम में ही मौजूद हूँ। मेरे साथ आप देख सकते हैं एक लंबी कतार, एक लंबी भीड़ यहाँ पे मौजूद है। रात का वक्त है, आप देख सकते हैं। और इस तरीके से आज दर्शन वाला दिन नहीं है, उसके बावजूद भी जिस तरीके से लगातार यहाँ पे भीड़ बढ़ रही है, लगातार भीड़ यहाँ आती जा रही है, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आस्था कितनी मजबूत है यहाँ, यहाँ के प्रति लोगों की, और किस तरीके से लोग हिंदुत्व का समर्थन करने के लिए जो नहीं आना चाहते थे, जो केवल घर बैठ के पूजा कर रहे थे, अब उन्हें लगता है कि नहीं, बागेश्वर धाम सरकार के समर्थन में एक बार तो उनके कथा पंडाल में या फिर एक बार धाम में जरूर आना है। क्या कहना चाहेंगे? सवा सौ करोड़ हिंदू खुल के समर्थन दे रहे हैं, विधर्मियों की लंका लग गई है, Lankadahan पे क्या कहेंगे आप?
सर, मैं Lankadahan पर यह बोलना चाहता हूँ कि हमारे देश में और विदेश में
जी। हाँ।
लोग, जब स्टार्टिंग का माहौल था, आज से करीब कोई दस साल पहले, आठ साल पहले की मैं बता रहा हूँ, मैं बहुत पुराने टाइम से आ रहा हूँ, जब यहाँ पे कुछ भी नहीं था साहब, जो लोगों को विश्वास था, आस्था थी हमारे हनुमान जी महाराज पे, जिनकी आस्था थी, वो लोग यहाँ आते। हमारे गुरुदेव ने प्रण लिया हमारे गुरुदेव ने ऐसा प्रण लिया कि मैं अपने देश के बच्चे बच्चे से लेके और बुजुर्गों तक सबको एक तो प्यार, भावना और एक हिंदू तत्व से जोड़ने वाली बातें बोली।
हिंदू हिंदुत्व से जोड़ दूंगा, तो कहीं ना कहीं अपने इस काम में सफल भी हुए।
और सर सफल नहीं हुए, उनको पूरी पूरी सफलता मिल रही है। पूरी पूरी सफलता मिलने का मतलब यह है, जुड़ गए सर, एक हो गए।
जुड़ जुड़ गए हिंदू, एक हो गए, एकत्रित हो गए।
और सर मैं सबसे बड़ी बात यह कहना चाहता हूं कि हिंदू तत्वों में हमारे जैसे कि मुस्लिम भाई हैं, वो भी बहुत लोग गुरुजी के प्रवचन सुन के आ चुके हैं, बहुत सारे लोग आ रहे हैं।
घर घर वापसी हो रही, क्या कहेंगे?
सर मैं ये कहना चाहता हूं कि देखो इस टाइम हमारे Bageshwar Dham Sarkar, मतलब कोई Media, कोई भी राजनेता नहीं है टीवी पे, अच्छे से अच्छे चैनल पे, इस टाइम जहां भी देखो सर हमारे सर हमारे हमारे रियल हमारे रियल हीरो Bageshwar Dham Sarkar ही हैं।
लोग लोग बॉलीवुड स्टार्स के फैन होते थे, शाहरुख सलमान का नारा लगाते थे, आलम ये
हमारे जो भारत में भारतीय एकता को लाने वाले Bageshwar Dham Sarkar है। और ये क्या शाहरुख बारूख, क्या ये हीरो बीरो, हम कोई कुछ भी नहीं जानते। हमारी लाइफ का सिर्फ एक ही हीरो है, हमारी लाइफ का एक ही मोटिवेशन है, ओनली Bageshwar Dham Sarkar.
कमर कमर तोड़ दिया हिंदुओं ने, जितने भी विधर्मी थे।
सबकी तोड़ दी और बच्चों को चौकी तोड़ देंगे, बच्चे को चौकी भी तोड़ देंगे। और जो जो हमसे जो छिप रहे हैं ना, और जो लोग गुरुदेव पर हमारे पर उंगली उठा रहे हैं ना, उनको भी उनको भी सबकी ठटरी बांध के और घेरे में ले लेंगे, उनको घेरे से बाहर नहीं जाने देंगे हम।
ठटरी बांध देंगे।
हमारे अगर गुरुदेव के ऊपर जो उंगली उठाएगा ना, हमारे Balaji सरकार पर जो उंगली उठाएगा, उसको घेरे में आना पड़ेगा, उसको गड़ागंज ग्राम में आना पड़ेगा, उसको यहाँ माथा टेकना पड़ेगा और उसको माफी मांगनी पड़ेगी। जो हमारे गुरुदेव के प्रति जाएगा, खिलाफ जाएगा, उसको यहाँ के माथा टेकना पड़ेगा। नहीं हमारे गुरुदेव की सेना, हनुमान जी की सेना जाएगी और लेके आएगी उनको यहाँ।
तौर पे गुरुदेव के आने से सबसे बड़ा काम जो हुआ है वो ये हुआ है कि जो हिंदुओं का धर्मांतरण बहुत तेजी से जारी था वो तो बंद हुआ ही हुआ, और लोग भी घर वापसी कर रहे हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो क्या कहेंगे जिस तरीके से धर्म परिवर्तन को बंद करा दिया एक तरीके
देख, देखो मैं तो ये कहना चाहता हूँ साहब कि हिंदू तत्व में एक तो क्या है, प्यार बहुत अच्छा है, और यहाँ पे अगर एक आदमी को अगर परेशानी होती है तो साइड वाला पड़ोसी भी उसकी परेशानी को समझता है। पहले हमारे हिंदू तत्व की सबसे बड़ी पहचान, हमारे यहाँ मानवता इतनी है, अगर अगर किसी इंसान को कोई परेशानी है तो उसकी मदद करना। दूसरी बात, अब जो लोग दूसरी समाज से हमारी समाज में क्यों आना चाहते हैं,
हिंदू से बड़ा कोई
क्या क्या कहना चाहती हैं आप?
कोई धर्म नहीं है।
जी बताइए, थोड़ा आगे आ जाइए, आगे
मैं तो ये कहना चाहती हूँ,
आगे आइए थोड़ा सा।
आगे आगे जी जी बस क्या कहना चाहते हैं आप?
मैं मैं तो ये कहना चाहती हूँ कि मतलब एक ही नारा, एक ही राम, जय श्री राम। हाँ, और दूसरा ये कि लगा के आग सूरत में हमने ये शौक पाले हैं, लगा के आग सूरत में हमने ये शौक पाले हैं, कोई पूछे तो कह दो हम बागेश्वर वाले हैं। और श्याम मानव जी को बोल दीजिएगा हमारी तरफ से लोचाई खाने आ जाइएगा शादी में। हाँ।